सुप्रभात विद्यार्थियों, आज हम कक्षा आठवीं की पाठ्यपुस्तक हिंदी व्याकरण से पाठ तीन, आज का हमारा प्रकरण है संधि। भाग दो में आज हम गुण स्वर संधि के विषय में अध्ययन करेंगे। भाग एक में हमने दीर्घ स्वर संधि के विषय में अध्ययन किया था। आज की इस वीडियो में हम गुण स्वर संधि के विषय में अध्ययन करेंगे। विद्यार्थियों, गुण स्वर संधि की परिभाषा। यदि किसी ए आ का मेल किसी ई ई से एवं उ ऊ या री से हो तो उत्पन्न विकार क्रमशः ए, ओ तथा अर होता है, उसे गुण संधि कहते हैं। विद्यार्थियों, इस परिभाषा में बताया गया है, यदि ह्रस्व आ और दीर्घ आ का मेल यदि ह्रस्व ई और दीर्घ ई से होता है तो उससे उत्पन्न विकार ए होगा। यदि ह्रस्व आ या दीर्घ दीर्घ आ का मेल किसी लघु उ या दीर्घ उ से होता है तो उससे उत्पन्न विकार ओ होगा। यदि लघु आ या दीर्घ आ का मेल री से होता है तो इनके मेल से जो उत्पन्न विकार होगा वह हमेशा अर होता है। तो यह हमें गुण स्वर संधि के विषय में बताया है। आइए विद्यार्थियों, इसका फॉर्मूला हम जानते हैं। यदि किसी लघु आ या दीर्घ आ का मेल ह्रस्व ई या दीर्घ ई से होता है तो इससे उत्पन्न विकार हमेशा ए होगा। यदि लघु आ या दीर्घ आ का मेल किसी ह्रस्व उ या दीर्घ उ से होता है तो उससे उत्पन्न विकार हमेशा ओ होगा। यदि लघु आ या दीर्घ आ का मेल किसी री से होगा तो उससे उत्पन्न विकार अर होगा। आइए विद्यार्थियों, इसे हम उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। मैंने यहाँ पे भी बताया है कि यदि लघु आ और लघु ई का मेल होगा तो उससे जो उत्पन्न विकार होगा हमेशा ए होगा। लघु आ और दीर्घ ई का मेल होगा तो उससे उत्पन्न विकार ए ही होगा, या दीर्घ आ का मेल लघु ई से होगा तो उससे उत्पन्न विकार ए होगा। दीर्घ आ का मेल दीर्घ ई से होगा तो उससे उत्पन्न जो विकार होगा हमेशा ए होगा। विद्यार्थियों, हम उदाहरण के माध्यम से विद्यार्थियों गुण स्वर संधि में तीन कंडीशन है, आइए उनको हम फॉर्मूले के माध्यम से समझते हैं। विद्यार्थियों, यदि किसी ह्रस्व आ या दीर्घ आ का मेल किसी लघु ई या दीर्घ ई से होता है तो उससे उत्पन्न विकार ए होगा। यदि ह्रस्व आ या दीर्घ आ का मेल किसी लघु उ या दीर्घ उ से होगा तो उससे उत्पन्न विकार ओ होगा। यदि ह्रस्व आ या दीर्घ आ का मेल री से होगा तो उससे उत्पन्न विकार अर होगा। आइए इन फॉर्मूलों को उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। जैसे यहाँ पर उदाहरण दिया है, यहाँ पर दो शब्द हैं, देव प्लस इंद्र। प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण आ है और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण ई है। आ और ई के मेल से यहाँ पर उत्पन्न विकार जो होगा वो ए होगा। तो यह शब्द बनेगा देव प्लस ए प्लस द्र। जब इनके योग से यह देवेंद्र शब्द का निर्माण होगा, जो यहाँ पर ए आया है वह वा को पूर्ण रूप से वा को पूरा करेगा और उसमें ए की मात्रा का वा के साथ योग हो जाएगा, जिससे जो है देवेंद्र शब्द बनेगा। यानी कि यहाँ पर गुण स्वर संधि हो रही है। हमने फॉर्मूले के या नियम के अनुसार यह पढ़ा था, जब ह्रस्व आ या ह्रस्व ई या दीर्घ आ या दीर्घ ई का जब मेल होगा उससे उत्पन्न विकार ए होगा। तो यहाँ देवेंद्र शब्द है, यहाँ पर देवेंद्र शब्द में जो इन दोनों शब्दों के योग जो हमने किया आ और ई से, उससे उत्पन्न विकार ए आया। तो इसी कारण यहाँ पर यह देवेंद्र शब्द बना है। विद्यार्थियों, गुण स्वर संधि का दूसरा नियम है। हमने जैसे कि गुण स्वर संधि की परिभाषा में पढ़ा था, यदि ह्रस्व आ या दीर्घ आ का मेल किसी ह्रस्व उ या दीर्घ उ से होगा तो उससे जो उत्पन्न परिवर्तन या विकार होगा वह ओ होगा। जैसे हम उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, यहाँ पर दो शब्द हैं, दीप प्लस उत्सव। दीप शब्द का अंतिम वर्ण यानी कि प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण आ है और उत्सव शब्द का प्रथम वर्ण उ है। जैसे कि हमारा दीर्घ स्वर संधि का दूसरा नियम कहता है, जब ह्रस्व या दीर्घ ह्रस्व उ या दीर्घ उ का मेल होगा उससे उत्पन्न विकार उत्पन्न विकार ओ होगा। यहाँ पर ह्रस्व आ और ह्रस्व है, ओ है, इससे उत्पन्न विकार ओ हुआ है। तो यहाँ पर दीप प्लस ओ प्लस सब, इन तीनों के योग से यहाँ पर दीपोत्सव दीपोत्सव शब्द बना है। गुण स्वर संधि का तीसरा नियम है, यदि ह्रस्व आ या दीर्घ आ का मेल री से होगा तो उससे उत्पन्न विकार अर होगा, या दीर्घ आ का मेल री से होगा तो उससे उत्पन्न विकार अर होगा। यहाँ पर दो शब्द दिए हैं, महा प्रथम शब्द है, दूसरा शब्द है ऋषि। प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण है दीर्घ और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण है री। दीर्घ आ और री का जब योग हुआ तो उससे उत्पन्न जो विकार है वह अर हुआ, जो कि हमारा गुण स्वर संधि का नियम कहता है। जब हमने इनका योग किया, महा प्लस अर प्लस सी, इनके योग से महर्षि शब्द बना। विद्यार्थियों, आपको गुण स्वर संधि में मुख्यतः गुण स्वर संधि के तीन नियम या तीन कंडीशन को आपने ध्यान में रखना है और इसे याद करना है। जैसे मैंने आपको पूर्व में बताया है, पुनः आपको दोबारा बता रहा हूँ। यदि ह्रस्व आ या दीर्घ आ का मेल ह्रस्व ई या दीर्घ ई से होगा तो उससे जो इनके योग से जो उत्पन्न विकार विकार अर्थात परिवर्तन जो होगा वह हमेशा ए होगा। यदि ह्रस्व आ या दीर्घ आ का मेल किसी लघु उ या दीर्घ उ से होगा, इनके मेल से जो उत्पन्न विकार होगा वह सदैव ओ होगा। यदि ह्रस्व आ या दीर्घ आ का मेल रीश होगा, इनके मेल से जो उत्पन्न विकार होगा वह अर होगा। तीनों कंडीशन को मैंने आपको अलग अलग करके उदाहरण के माध्यम से आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाया है। विद्यार्थियों, यहाँ पर मैंने कुछ शब्द लिखे हैं। आप इस वीडियो को देखने के पश्चात इन शब्द का, इन शब्दों का प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण का मेल करेंगे और समझेंगे कि यह गुण स्वर संधि का कौन सा नियम है और कौन कौन सी कंडीशन से यह मैच हो रहा है। आप इसका स्वयं घर में अभ्यास करेंगे। इस अभ्यास को करने से आपको गुण स्वर संधि आपको अच्छी प्रकार से आपको समझ में आएगा कि गुण स्वर संधि किसे कहते हैं या इसका, इसके नियम क्या हैं। तभी आप जो है किसी भी परीक्षा में गुण गुण स्वर संधि को पहचान पाएंगे जब आप इसका अभ्यास करेंगे। तो विद्यार्थियों, आप इसका अभ्यास करें। तो विद्यार्थियों, आज हमने इस वीडियो के माध्यम से संधि के अंतर्गत गुण स्वर संधि का हमने आज अध्ययन किया। आप इस वीडियो को देखने के बाद आप घर पर इसका अभ्यास करेंगे, जिससे आपको आपकी आने वाली परीक्षाओं में आपको सहायता मिलेगी। आप इसका घर में निरंतर अभ्यास करें, जिससे कि आपको गुण स्वर संधि का को पहचानने में या समझने में, जानने में आपको कोई कठिनाई ना हो, इसलिए आप इसका निरंतर घर में अभ्यास करें। धन्यवाद।